नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइज आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मैथ्स का एक और न्यू टॉपिक जो है नंबर सिस्टम। तो यहाँ पे बेसिकली आधे टॉपिक्स को हम पढ़ चुके हैं, सो उनके ऊपर हम नहीं चलेंगे। जो यहाँ पे एडिशनल टॉपिक्स हैं, तो इसीलिए मैं आपके लिए नंबर सिस्टम से रिलेटेड आज सेकंड वीडियो लेके आया हूँ। इससे पहले भी हमने एक वीडियो डिस्कस की थी जहाँ पे जो भी बेसिक से नंबर है, यानी नंबर क्या होता है आपके पास, prime factor, prime numbers, even, odd, rational, irrational, in terms को हमने वहाँ पे स्टडी किया था। तो आज जो इससे एक्स्ट्रा टॉपिक्स हैं जो कि यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड उसके क्वेश्चंस भी हम आपके साथ यहाँ पे स्टडी करेंगे। ओके, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो नंबर्स पहले पढ़ चुके हैं, नेचुरल नंबर भी हम पढ़ चुके हैं, होल नंबर भी हम पढ़ चुके हैं। होल नंबर क्या होता है आपके पास, व्हेन वी इंक्लूड ज़ीरो, यानी ज़ीरो ऐड होगा एंड बाकी positive number. Okay, prime number क्या होता है, जिसमें आपके पास टू फैक्टर्स होते हैं। ओके, या a number other than one is called prime number if it is divisible only by one and itself. One जो है आपके पास प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि इसके दो फैक्टर नहीं है। प्राइम नंबर कहाँ से आते हैं आपके पास, टू थ्री फाइव सेवन, ये जो है आपके पास सारे के सारे प्राइम नंबर है। एंड टोटल कितने प्राइम नंबर आते हैं आपके पास, ट्वेंटी फाइव प्राइम नंबर हमारे पास यहाँ पे आते हैं जो कि वन टू हंड्रेड के बीच में होंगे। एंड यहाँ पे आपके पास एक क्वेश्चन है जहाँ पे आपको बताना है कि प्राइम नंबर कौन से हैं। जो यहाँ पे है आपके पास, तो ये आपके लिए है, आप इसको ईज़िली बता सकते हो कि कौन से प्राइम नंबर है कौन से नहीं। आपको केवल फैक्टर्स बनाने हैं। अगर फैक्टर बन जाते हैं सो या तो आपके पास दो फैक्टर बनेंगे या तो दो से ज़्यादा फैक्टर बनेंगे। सो नेक्स्ट हमारे पास कंपोजिट नंबर आता है। तो कंपोजिट नंबर क्या होते हैं हमारे पास, a number other than one which is not a prime number is called composite number. जो कि प्राइम नंबर नहीं होते हैं आपके पास, वो सभी के सभी आपके पास कंपोजिट नंबर हैं। ओके, इवन जो कि टू के साथ डिवाइड होते हैं एंड जो आपके पास ऑड नंबर हैं जो कि टू से डिवाइड नहीं होते हैं। नेक्स्ट आता है कंसेक्यूटिव नंबर। कंसेक्यूटिव टर्म काफ़ी टाइम यूज़ की जाती है टेट में एंड काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि कंसेक्यूटिव नंबर है क्या। तो कंसेक्यूटिव नंबर एक सीक्वेंस होता है आपके पास, जैसे हमारे पास वन टू थ्री, तो जैसे टू है, टू का कंसेक्यूटिव आपके पास थ्री है, थ्री का फोर है, यानी आपको आगे बढ़ते चलना है एक एक नंबर के साथ। और series of number in which each is greater than That which precede it by one is called a series of consecutive number. Okay, इसी तरह आपके पास प्रीडिसेसर एंड आपके पास जो सक्सेसर है, वहाँ से क्वेश्चन आते हैं, तो कौन किसका सक्सेसर है, कौन किसका प्रीडिसेसर है। तो सक्सेसर्स में आपके पास यही टर्म यूज़ होती है, इसमें भी आपके पास। और गाइस सक्सेसर जो है आपके पास, या सक्सेसर नंबर जो है वो वन सिक्स क्लास का टॉपिक है आपके पास, तो इतना बड़ा टॉपिक नहीं है, फिर भी वहाँ से क्वेश्चन आते हैं। सक्सेसर एंड प्रीडिसेसर में आपके पास, तो सक्सेसर में सक्सेस होती है, यानी अब आपकी जो वैल्यू है, जैसे 999 का अगर आपको सक्सेसर लिखना होगा तो आपके पास आएगा 1000, एंड अगर आपको इसका प्रीडिसेसर लिखना होगा तो आप 1 माइनस करोगे एंड ये वैल्यू आपके पास यहाँ पे आएगी। ओके, इसको ज़रूर याद रखिएगा, काफ़ी टाइम इससे भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो कंजुगेटिव क्या हो गया आपके पास, जो कि नेक्स्ट नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। एंड यहाँ से एक और टर्म आती है consecutive even number and consecutive odd number. तो कंजुगेटिव इवन क्या होगा, सिक्स, सिक्स का कंजुगेटिव इवन क्या होगा हमारे पास, एट, एट का होगा टेन, यानी आपको इवन नंबर के ऊपर चलना है, ऑड को एस्केप कर देना है। एंड जब आपके पास यही टर्म, इवन एंड ऑड के केस में पूछी जाएगी, तो जैसे फाइव है, फाइव का आपके पास, अ, कंजुगेटिव ऑड नंबर क्या होगा, वो आपके पास आएगा सेवन, फिर नाइन। ओके, तो आपको टू टू के गैप के साथ आगे बढ़ना है इसके साथ। इवन में इवन नंबर आएगा, ऑड में ऑड नंबर आएगा। इंटीजर क्या होते हैं आपके पास, जिसमें सभी के सभी नंबर होंगे, positive negative including zero. And rational number क्या होते हैं हमारे पास, जो कि पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखे जाते हैं, P upon Q and Q जो है आपके पास कभी भी, या क्यू को हम नॉन जीरो नंबर मानते हैं। ओके, एंड uh, उसके बाद आपके पास रैशनल एंड इरेशनल टर्म है, तो इनको हम पहले ही आपके साथ स्टडी कर चुके हैं। एंड यहाँ पे हमारे पास कुछ जनरल फार्मूलेज आते हैं जो कि आपको पता होना चाहिए अगर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो हमारे पास पहले जो फॉर्मूले आते हैं, A square minus B square is equal to A plus B and A minus B. फिर आप इसको रीअरेंज कर सकते हैं इस फार्मूले को किसी भी टाइप में। तो एक बात हमेशा याद रखिए, हो सकता है आपको ये टर्म दी हो, ये टर्म दी हो, ये निकालनी हो, तो क्वेश्चन को घुमा घुमा के किसी भी तरह से टैट में पूछा जा सकता है। ईजी क्वेश्चंस को भी वहाँ पे पूछा जाता है, तो ऐसा मत सोचिए कि डिफ़िकल्ट टर्म ही आपके पास आएगी। फिर ए प्लस बी का क्यूब आ सकता है, ए माइनस बी का क्यूब आ सकता है। फिर आपके पास ए प्लस बी इन्हीं को रीअरेंज करके जो है यहाँ से निकाला गया है। एंड इन क्वेश्चन को ज़रूर याद रखिएगा। एंड ये भी टर्म्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, A raise to power X into A raise to power Y. तो जब मल्टीप्लिकेशन में आपके पास, तो इनको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। जब डिवाइड में है तो इनको माइनस करेंगे, अगर रेज टू द पावर में है तो इनको मल्टीप्लाई करेंगे। एंड अगर आपके पास A raise to power X है जो कि B raise to power X के बराबर है, तो ए जो है बी के बराबर होगा एंड एक्स जो है आपके पास ज़ीरो आ जाएगा।
एंड दोनों के दोनों अगर आपके पास डिफरेंट है तो एक्स एंड वाई इक्वल भी हो सकते हैं एंड ये आपके पास ए ज़ीरो हो सकता है, वन हो सकता है। तो ये तो वैल्यूज़ है, इनको आप रहने दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर। सो जो आपके पास फ्रैक्शंस होती है, ये क्वेश्चन हर टाइम आता है क्योंकि मैक्सिमम इसमें कंफ्यूज होते हैं कि कौन सी बड़ी वैल्यू होगी, कौन सी छोटी वैल्यू होगी। ओके, तो आपको चार या पांच फ्रैक्शंस दी होती है, आपको उनको या तो असेंडिंग ऑर्डर में या तो आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में उनको सेट करना होता है। ओके गाइज, आपने सोचा होगा कि मैं डायरेक्टली क्वेश्चंस करवाता हूँ, ज़्यादा मैथ्स में इनको बोर्ड के ऊपर एक्सप्लेन नहीं करता। तो गाइज बेसिकली आप सभी टीचर हो, मेरा जो मेन उद्देश्य है इन वीडियोस को बनाने का वो है कि आपको पता लग सके कि किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं। जैसे कि हम एक्सप्लेन भी कर देते हैं कि ये क्वेश्चन इस तरह से होगा। अब अब अगर कोई फर्स्ट टाइम इन क्वेश्चन को करेगा, जैसे कोई छोटा बच्चा है, उसके लिए एक्सप्लेनेशन मायने रखती है। आपको पहले से फ्रैक्शन आती है, आपको केवल थोड़ा सा इसका आइडिया बताना है कि आपको इन क्वेश्चंस को इस तरह से करना है, बाकी कैलकुलेशन आप इजीली कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि आपको बताना है कि सबसे बड़ी फ्रैक्शन कौन सी है, तो अगर आपके पास डिनोमिनेटर एक जैसे होंगे तो, तो आप इजीली न्यूमरेटर के बेसिस के ऊपर इनको एक्सप्लेन कर दोगे। बट अगर आपके पास डिफरेंस है, जैसे यहाँ पे फोर फाइव सिक्स है, तो आप किस तरह से बताओगे? तो हम यहाँ पे सबसे पहले तो चलिए नॉर्मल सा क्वेश्चन है ये, यहाँ पे देख सकते हैं कि वन वन का डिफरेंस है, ऊपर भी वन वन का डिफरेंस है, it mean ये टर्म सारी की सारी एक बराबर ही है। अब जो आपके पास फाइव अपॉन सिक्स है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपके पास सबसे बड़ा हो जाएगा, क्योंकि सभी में वन वन का डिफरेंस है, तो it it means कि ये सभी एक ही टर्म है आपके पास। ओके, तो यहाँ पे ज़्यादा कंफ्यूज होने की बात नहीं है। जैसे थ्री अपॉन फोर है, फिर आपके पास यहाँ पे फोर अपॉन फाइव आ गया, फिर आपके पास फाइव अपॉन सिक्स आ गया, तो ये सारी की सारी एक ही टर्म हुई, क्योंकि यहाँ पे एंड यहाँ पे जो वन वन का ही डिफरेंस है आपके पास। सो जब ये वन इंक्रीज़ हुआ तो ये भी वन इंक्रीज़ हो गया, ये वन इंक्रीज़ हुआ ये भी वन इंक्रीज़ हुआ। अब जो सिक्स है आपके पास उसके जो फिफ्थ पार्ट होगा वो काफ़ी हैवी होगा। जैसे कि आप इस तरह से मान सकते हैं कि जो भी सिक्स पार्ट है आपके पास, one two three four five six, okay one two three four five and six part मान लीजिए आप यहाँ पे इसको। सो यहाँ पे आपके पास क्या है, सिक्स में से फाइव पार्ट है यहाँ पे, ओके एंड नेक्स्ट फाइव है तो फाइव में से फोर पार्ट एंड फोर तो ऑटोमेटिकली कम हो गया। ओके, तो ये काफ़ी इजी टर्म्स हैं। यहाँ पे आप देखोगे तो टू टू का गैप है सभी में, बात वही है अगेन आपके पास यही जो है यहाँ पे सबसे बड़ी टर्म आपके पास बन जाएगी। ओके सॉरी, यस यस यही है, इन्होंने यही सबसे बड़ी टर्म है क्योंकि सभी में टू टू का डिफरेंस है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप, तो यहाँ पे क्या है, वन वन का डिफरेंस है सभी में एंड ऊपर जो है आपके पास थ्री एंड थ्री का डिफरेंस पड़ा हुआ है। तो ये भी आपके पास कॉमन सा क्वेश्चन है। अब चलते हैं जो कि क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं। This question, जब आपको ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो हम सभी क्या करते हैं, हम सभी इस मेथड को फॉलो करते हैं।
हम डिवाइड करते हैं, फिर उनको कंपेयर कर लेते हैं। इसमें क्या होता है कि हमारा काफ़ी ज़्यादा टाइम जो है वहाँ पे वेस्ट हो जाता है, काफ़ी लंबी कैलकुलेशन हमें करनी पड़ती है। तो हमें मेथड नंबर वन के ऊपर चलना है। हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें जो भी इसका डिनोमिनेटर है उसको एक समान बनाना है। जब हमारे पास डिनोमिनेटर एक बन जाएगा तो हम इस क्वेश्चन को इजी वे में कर पाएंगे। एंड अगर आपके पास जैसे टेन से काफ़ी समटाइम काफ़ी बड़ी टर्म्स होती है तो हम उसको भी ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, हमको केवल उनका एलसीएम निकालना होता है। ओके, सो अगर छोटी टर्म्स हैं तो आप उनका एलसीएम निकाल सकते हैं। एंड बेसिकली फ्रैक्शंस में काफ़ी छोटी टर्म्स ही दी जाती है तो आप उनका ईजिली एलसीएम निकाल सकते हैं। बाकी आपकी चॉइस है अगर आप इस पैटर्न को फॉलो करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे कैलकुलेशन में काफ़ी ज़्यादा टाइम यूज़ हो जाता है। तो जब आपको यहाँ पे इसका एलसीएम आपने ले लिया तो हमारे पास जो इसका एलसीएम आया था वो हमारे पास यहाँ पे आया था six thirty. Okay, six thirty जो है हमारे पास इसका एलसीएम आया था। अब जिस तरह हम सिक्स थर्टी करके अब जो ऊपर की टर्म है हम कैसे लिखते हैं, सेवन के साथ इसको डिवाइड करते हैं पहले। ओके, कैसे करते हैं, six thirty divided by seven and जो ऊपर टर्म होती है उसके साथ इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, तो जब हमारे पास यहाँ पे क्या है, सेवन है, यहाँ पे सिक्स थ्री ज़ीरो है, तो हमारे पास कितना आ गया यहाँ पे नाइन्टी आ गया। एंड नाइन्टी के साथ सब थ्री को मल्टीप्लाई किया तो टू सेवेंटी हमारे पास यहाँ पे बन गया। नेक्स्ट में भी हमने यही किया तो हमारे पास यहाँ पे कितना बन गया, फाइव ज़ीरो फोर। ओके, तो इसी नॉर्मल सा एंड अब देखोगे आप तो अब इजीली आप इसको निकाल पाओगे कि कौन सी टर्म बड़ी है कौन सी टर्म छोटी है। तो यहाँ पे देखिए three seventy eight, four ninety, five zero four, तो फाइव ज़ीरो फोर सबसे बड़ा है, तो आप इसको यहाँ पे अरेंज कर सकते हैं। एंड आप इसका यहाँ पे आंसर भी इसको जो भी यहाँ पे वैल्यूज़ होगी उसको ऊपर की वैल्यू के साथ कंपेयर करके आप इजीली इसका आंसर निकाल सकते हैं। एंड अगर आपकी कैलकुलेशन फास्ट है तो आप सेकंड मेथड्स को भी कर सकते हैं। सेवन को थ्री के साथ कीजिए, फाइव को इसके साथ कीजिए, आपके पास ईजिली इन टर्म्स में आंसर आ जाएगा। ओके, बट क्या होता है कि सम टाइम यहाँ पे मिस्टेक हो जाती है। जैसे हमारे पास पॉइंट सेवन सेवन टू होगा, फिर आपके पास जो नेक्स्ट टर्म आएगी पॉइंट सेवन सेवन थ्री आ जाता है, इस टाइप से आ जाता है। और हम क्या करते हैं कि यहाँ तक कैलकुलेशन करते हैं, आगे वाले को एस्केप कर देते हैं। सो ये आपके पास बेटर मेथड है। एंड नेक्स्ट हमारे पास फॉर्मूलेज आते हैं जो कि डायरेक्टली एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं एंड यहाँ से क्वेश्चन भी आपके पास बनते हैं। तो फर्स्ट है हमारे पास sum of all the first and natural number. अगर आपको फर्स्ट नेचुरल नंबर का सम निकालना है तो आपको फॉर्मूला लगाना होगा n into n plus one upon two. N जो है आपके पास फाइनल नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। जैसे आपको वन ज़ीरो फाइव नंबर तक सम निकालना है तो आपने क्या किया, जो वन ज़ीरो फाइव है उसको एन की जगह पुट कर दिया। ओके, अगर आपको फर्स्ट एन ऑड नंबर का निकालना है तो आपके पास सिंपल सा फार्मूला है n square. Okay, for example आपको वन, थ्री, फाइव एंड सेवन का निकालना है तो directly four square is equal to sixteen. अगर आपको ट्वेंटियथ टर्म का निकालना है ऑड नंबर का, सो हमारे पास कितना आएगा यहाँ पे एन का square directly, so this will be equal to four zero zero. Okay, तो जैसे कि आपको फर्स्ट ट्वेंटी का निकालना है तो फर्स्ट ट्वेंटी ऑड नंबर आपके पास कहाँ पे होंगे जाके, वो आपके पास होंगे थर्टी नाइन नंबर तक जो है आपके ट्वेंटी ऑड नंबर जो हो जाएंगे। फिर आपको अगर फर्स्ट इवन नंबर का निकालना होगा तो n into n plus one. Okay, इसी फार्मूले को याद रख लीजिए। फर्स्ट एन नेचुरल नंबर के लिए n into n plus one upon two, odd के लिए एन स्क्वायर एंड इवन के लिए n into n plus one हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे आपके पास एग्जाम्पल भी है। एंड अगर आपको sum of square of first n natural number, अगर आपको फर्स्ट एन नेचुरल नंबर का सम निकालना है स्क्वायर्स का, ओके, आपको स्क्वायर्स का निकालना है वो भी एन नेचुरल नंबर का, तो हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे n into n plus one into n two n plus one upon six. Okay, and n आपको एनथ टर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है। एंड नेक्स्ट आता है cube, sum of cube of first n natural number. तो आपको अगर क्यूब निकालना होगा तो हम यूज़ करेंगे n into n plus two, जो कि एन नेचुरल नंबर का है, एंड उसका हम स्क्वायर कर देंगे। ये क्वेश्चन पिछली बार टेट में आया था, बट इन्होंने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी थी, इन्होंने क्यूब की जगह स्क्वायर कर दिया, जिसकी वजह से इसके ग्रेस मार्क जो है सभी को दिए गए थे। ओके, एंड यहाँ पे नोट है आपके पास, if the first n counting number there are n upon two odd, जो आपके पास एन अपॉन टू है, जैसे आपके पास कोई ऑड नंबर है तो हम क्या करते हैं वहाँ पे, हमें एन एस टर्म तो पता होनी चाहिए। जैसे फर्स्ट फोर्टी का हमने वहाँ पे निकाला था वन टू फोर्टी, अगर आपको ऑड नंबर कैलकुलेट करने हैं तो क्या करेंगे हम, फोर्टी डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा, आपके पास ऑड नंबर आ जाएंगे, इवन नंबर आ जाएंगे। अब जैसे हमारे पास फिफ्टी वन है तो इसमें कितने ऑड नंबर है हमारे पास, तो इसमें एक जो है पहले ही ऑड नंबर है, आप फिफ्टी बाई टू करेंगे आपके पास ट्वेंटी फाइव आ जाएगा प्लस वन यानी ट्वेंटी सिक्स, जो आपके पास यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स ऑड नंबर आ जाएंगे। ओके, तो यही आपको बताया गया है, क्योंकि अगर आपके पास एन अपॉन टू ऑड होंगे या एन अपॉन टू इवन होंगे, number provide n, the number of या the number of numbers is even, if n the number of numbers is odd then there are one upon two n plus one odd number and one upon two n minus one even number. Example दे के समझते हैं।
जैसे आपके पास पूछा गया है वन टू फिफ्टी कितने ऑड नंबर हैं, कितने आगे आपके पास ट्वेंटी फाइव, इवन कितने आगे ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव। अब फिफ्टी वन तक पूछा गया है, तो जो हमने आपको बताया था तो फार्मूला लगाने की ज़रूरत भी नहीं है। फिफ्टी वन है, वन को कैलकुलेट कर लीजिए एंड बाकी आप इनको डिवाइडेड बाई टू करके लिख सकते हैं। ओके, एंड चलिए अब क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं। एग्जाम में आपको एमसीक्यू के अकॉर्डिंग दिए होंगे, बट यहाँ पे आपके पास थोड़ा सा थियोरेटिकल वे में है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आता है, what is the total of all the even number from one to four hundred. तो आपको यहाँ पे सम निकालना है या total of all even number from one to hundred. तो यहाँ पे इवन नंबर पूछे गए हैं आपके पास कि कितने इवन नंबर हैं एंड उनका सम भी आपको निकालना है। तो इवन नंबर कैसे निकालोगे आप, इसको आप टू के साथ डिवाइड कर दोगे। सबसे पहले हमने डिवाइड कर दिया, हमारे पास कितने बन गए यहाँ पे टू ज़ीरो ज़ीरो, यानी दो सौ हमारे पास यहाँ पे इवन नंबर है। अब हमें उनका सम निकालना है, तो सम निकालने के लिए रूल नंबर थ्री वो क्या था हमारे पास, n into n plus one. So two zero zero into two zero zero plus one, तो आपके पास ये बन जाएगा two zero one into two zero zero. इसकी आप कैलकुलेशन भी इजीली में कर सकते हैं, two zero zero into zero zero and यहाँ से आपके पास टू ज़ीरो एंड आपके पास यहाँ पे ये एक और यहाँ पे आएगा two zero zero and four. Okay, तो ये टर्म आपके पास यहाँ पे बन जाएगी। सो फोर ज़ीरो टू, अगर आपको जो फार्मूला है n into n plus one याद है तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी इसको सॉल्व करने के लिए। नेक्स्ट हमारे पास पूछा गया है what is the total of all the even number. Again even number, तो total number of even number कैसे निकालोगे, यहाँ पे कितना है थ्री सिक्सटी वन है, तो लगाओगे वही formula n minus one upon two कर दीजिए, क्योंकि सिक्स जो वन है आपके पास यानी थ्री सिक्सटी वन वो तो आपके पास इवन है ही नहीं, वो तो ऑड है, तो यानी सिक्सटी आ जाएगा आपके पास। एंड इसको कैलकुलेट करोगे तो वन एट्टी आपके पास यहाँ पे इवन नंबर है। अगर आप ऑड देखोगे तो one eighty one odd number है आपके पास। तो अगेन वही formula n into n plus one. Okay, next हमारे पास इन्होंने ऑड नंबर निकाला है, what is the total number of odd number. तो ऑड के लिए भी हम वही फार्मूला यूज़ करेंगे, बट ऑड के लिए हमारे पास जो सम के लिए फार्मूला आता है वो होता है एन स्क्वायर। ओके, तो एन स्क्वायर मीन नाइन्टी का स्क्वायर, यानी ninety into ninety, this will be equal to zero zero and into eighty one. Okay, तो ये यहाँ पे आपके पास इसका आंसर यहाँ पे आ जाएगा zero and eighty one. So eight one zero zero is the right answer. And next है हमारे पास what is the total Of all the odd number. Again odd number, तो 26 ऑड नंबर है, इसको आप कर लीजिएगा। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलता हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके पास। ये क्वेश्चन आ भी जाता है और स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। Find the sum of all the odd number from 20 to 101। अब आपको पूछा गया है ऑड नंबर कितने से कितने तक, 20 से लेकर 101 तक जो भी ऑड नंबर आपके पास आएंगे आपको उनका सम निकालना है। तो अब किस तरह से निकालोगे? फर्स्टली हम, इन्होंने तो डायरेक्ट फार्मूला लिख दिया है। फर्स्टली क्या करेंगे हम, आपको जैसे ऑड नंबर पूछा गया है तो फर्स्टली 1 से लेकर 101 तक कितने ऑड नंबर होंगे आपके पास वो निकाल लीजिए। कितने होंगे, 1 ये आपके पास एक हो गया एंड 151 ऑड नंबर जो है आपके पास यहाँ तक प्रेजेंट हैं। यहाँ तक कितने हैं, 51 ऑड नंबर हैं। एंड यहाँ तक कितने होंगे आपके पास, 10 ऑड नंबर होंगे। ओके, तो आपके पास क्या बना है यहाँ पे, sum of first 51 odd number and sum of first 10 odd number. तो आपको सम निकालना होगा किसका, 51 ऑड नंबर्स का एंड नेक्स्ट के 10 ऑड नंबर्स का, क्योंकि आपको यहाँ पे सम कहाँ के कहाँ तक निकालना है, sum of all the odd number from 20 से लेकर 101 तक आपके पास कितने ऑड नंबर आ रहे हैं। तो कितने ऑड नंबर आ रहे हैं, 51 ऑड नंबर जो है हमारे पास वहाँ पे आ रहे हैं एंड 10 ऑड नंबर जो है आपके पास यहाँ पे हैं। तो हमने इसको निकाल लिया, कितने ऑड नंबर हैं आपके पास, ये एनथ टर्म्स हैं, 10 एनथ टर्म्स हैं, तो 10 का स्क्वायर एंड यहाँ पे कितने हैं, 51 का square. Okay, and directly square करके हमारे पास इसका फाइनल आंसर आ गया है। अगर आपके पास और दिए होंगे, इवन दिए होंगे, स्क्वायर्स दिया होगा, हो सकता है आपके पास स्क्वायर्स हो, तो कैसी भी तरह से क्वेश्चन आपके पास आ सकते हैं। तो आपको अब केवल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, या तो आप फॉर्मूलेज को याद रखिए एंड फॉर्मूले से आप इजीली इनको सॉल्व कर पाओगे। ओके गाइज, तो नंबर सिस्टम से रिलेटेड ये कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज एंड टर्म्स थी, सो इसीलिए आज हम आपके लिए ये वीडियो लेकर आए हैं। ओके, एंड आपने खुद देखा होगा यहाँ पे जो भी हमने आपको करवाया तकरीबन 2-3 क्वेश्चन मैक्सिममली हर टाइम पूछे जाते हैं। सो आज की वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.